बाई और बहनों जनान्दोलन की ये भावना स्वच्छ भारत मिशन की सभलता का आधार है पहले शहरों में कच्रा सड़कोपर होता था गलियों में होता था लेकिन अब गरों से नकेवल वेस कलेक्शन पर बल दिया जा रहा है बलकि वेस सेग्रिगेशन पर भी जोर है बहुत से घरों में अब हम देखते हैं कि लोग गीले और सूखे कोड़े के लिए अलग-अलग नश्मिन रख रहे हैं गरी नहीं घर के बाहर भी अगर कहीं गंदगी दिखती हैं तो लोग स्वच्चता एप से उसे रिपोर्ट करते हैं दूसरे लोगों को जागरू भी करते हैं मैं इस बात से बहुत खुश हो जगत होता हूँ कि स्वच्चता अभ्यान को मजबुत्ती देने का बीड़ा हमारी आज की पीड़ी ने उठाया हुआ है टौफी के रैपर अब जमीन पर नहीं फैंके जाते हैं बलकी पॉकेट में रखे जाते हैं चोटे चोटे बच्चे अब बड़ों को टोकते हैं कि गंद के मत करिये दादा जी नाना जी दादी जी को पताते हैं यह मत करो शहरों में नौजवान तरह तरह से स्वच्चता अभ्यान में मदद कर रहें इनिशेटिव ले रहें कोई बेश से बेल्ट बना रहा है को तो कोई यागरूता बढ़ाने में जुटा है लोगों में भी अब इस परधा है कि स्वच्च भारत रेंकिंग में उनका शहर आगे आना चाहिए और अगर पीछे रह जाता है तो गाउं में भी दबाव खड़ा होता है अब क्या हुआ वो शहर आगे निकल गया हम क्यों पीछे रह गये हमारी क्या कमी है मिडिया के लोग भी उस शहर की चर्चा करते हैं देखिए वो तो आगे बढ़ गाया तुम रह गए तो एक दबाव प्यादा हुआ है अब ये माहोल बन रहा है कि उनका सहर स्वच्चता रेंगी में आगे रहे उनके शहर की पहचान गंदगी से भले शहर की ना हो जो साथी इंदोर से जुड़े हैं या टीवी पर देख रहे होंगे वो मेरी बात से और भी ज़्यादा सहमत होंगे आज हर कोई जानता है कि इंदोर यानी स्वच्चता में टौपर शहर कि ये इंदोर के लोगों की साजा उपलब्दी है अब ऐसी ही उपलब्दी से हमें देश के हर शहर को जोड़ना है मैं देश की हर राज्य सरकार से स्थानिय प्रसाशन से शहरों के मेर से आंग्र करता हूं कि स्वच्चता के इस महाभियान में एक बार फिर से जुट जाए कोरोना के समय में कुछ सुस्ती भले आई है लेकिन अब नई उर्जा के साथ हमें आगे बढ़ना है हमें ये याद रखना है कि स्वच्चता एक दिन का एक पखवाडे का एक साल का या कुछ लोगों का ही काम है ऐसा नहीं है स्वच्चता हर किसी का हर दिन हर पखवाडे हर साल पीडी दर पीडी चलने वाला महाभियान है स्वच्चता ये जीवन शैली है स्वच्चता ये जीवन मंत्र है और जैसे सूबे उड़ते ही दांतों को साप करने की आदत होती है ना वैसे ही साप सफाई को हमें अपने जीवन का हिस्सा बनाना ही होगा और मैं ये सिर्फ पर्सनल हाइजिन की बात नहीं कर रहा हूं मैं सोचिल हाइजिन की बात कर रहा हूं अब सोचिए रेल के डिम्बो में सभाई रेलवे प्लेटफरम पर सभाई एक कोई मुश्किल नहीं था कुछ प्रया सरकार ने किया कुछ सहयोग लोगों ने किया और अब रेलवे के तस्विरी बदल गई है बाबा साब असमानता दूर करने का बहुत बड़ा माध्यम शहरी विकास को भंते थे बहतर जीवन की आकांशा में गावों से बहुत से लोग शहरों की तरफ आते हैं हम जानते हैं कि उन्हें रोजगार तो मिल जाता है लेकिन उनका जीवन स्थर गाउं से भी मुश्किल स्थिती में रहता है ये उन पर एक तरह से दोरी मार की तरह होता है एक तो घर से दूर और उपर से ऐसी कठिन स्थिती में रहना इस हालात को बदलने पर इस असमानता को दूर करने पर बाबा साहब का बड़ा जोर था स्वच्छ भारत मिशन और मिशन अम्रुत का अगला चरांग बाबा साहब के सपनों को पूरा करने के दिशा में भी एक एहम कदम है 2014 में देशवासियों ने भारत को खूले में सोच से मुक्त करने का ODF बनाने का संकल्प लिया था 10 करोड से जादा सौचालग के निर्माण के साथ देशवासियों ने ये संकल्प पूरा किया अब स्वच्च भारत मिशन अर्बन 2.0 का लक्ष है गार्बेज फ्री शहर कचरे के धेल से पुरी तरह मुक्त ऐसा शहर बनाना अम्रुत मिशन इसमें देशवास्चों की और मदद करने वाला है शहरों में सत्प्रतिशत लोगों की साफ पानी तक पहुंच हो शहरों में सिवेज का बहतरीन प्रबंदन हो इस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं मिशन अम्रुत के अगले चरण में देश का लक्ष है सिवेज और सेप्तिक मेनेजमेंट बढ़ाना अपने शहरों को वाटर सिक्योर सिटीज बनाना और ये सुनिशित करना कि हमारी नदियों में कहीं पर भी कोई गंदा नाला न गिरे कि हमारी बनाफरे सिक्ष लगले पिरे США वाटरे सिक्ष लगले रहे रहे हैं कि हमारी रहे हैं रहे हैं रहे हैं